कभी जीवन में आपको लग रहा हो कि मेंने दो-तीन वेपार करके देख लिए और घाटा ही घाटा हो रहा है इसमें मुझे तरक्की नहीं मिल रही है इसमें मुझे उन्नती नहीं मिल रही है या करजा बढ़ रहा है, घट नहीं रहा है, वो बहुत करजा बढ़ रहा है, तब एक प्रयोग जरूर करिये है, तब बन सके परदूश के दिन एक धतूरा बागवान शंकर के शिविलिंग के उपर रदीजी, जब तुमें लगे कि मैंने दो-तिम बेपार बदल कर देख लिए, चल नहीं रहें, या करजा बढ़ रहा है, घट नहीं रहा, तब एक धतूरा भगवान शंकर के उपर रख दीजीए, धतूरा रखने का एक नियम होता है, धतूरे की जो डंडी होती है, देखिए कि छोटी स यहां बेटे हो, उससे विप्रीत होना चाहिए, धतूरे की जण्डी, आप इधर बेटे हो, तो धतूरे की जण्डी उदर देखिए, अपने को लग रहा है कि वेपार में बदल लिया, दो बार, चार बार, छे बार वेपार बदल के देख लिया, और करजा बढ़ रहा है, पर वेपार बही नाई चल रहा, थेक्टी डाली, वो भी चल बंद हो गई, दुकान डाली, जुद बंद हो गई, कुछ काम करा, वो भी बंद हो गया, जहां सम्मंद के लिए जाते हैं, सम्मंद नहीं होता है, बेटा-बेटी बड़े हो गए, उनका कहिं जम नहीं रहा, ब बहुत प्रयास करके देख लिया पर दो नहीं रहा तो प्रदोश के दिन धतूरे को रखिए पर डंडी विप्रित दिशा की ओर हो और एक लोटा जल धीरे धीरे उसी धतूरे के ऊपर आप चड़ाना प्रारम कर दीजिए जो शिवलिंग के ऊपर रखा हूँ महराज़ हाट के इश्वर महादेव का नाम लेकर जो जल समर्पित करा जाता है और उस जल को समर्पित करने के बाद उसी धतूरे को वापिस घर में लिया आया जाता है बापिस लिया उसके बाद तूम जिस कारे में हाट डलोघे और जो कारे करना चाहोगे उसमें सफलता मिलना चलु हो जाएगी और करजा भी धीरे धीरे चूकना प्राड़म हो जाएगा संबन्द नहीं हो रहे होंगे तो संबन्द होना हुआ है कौन सा महादेव जम के बुली जरा हार्ट टिश्वर महादेव का इसमन